मरियादाओं को ढाक कर रख लो और जितना ज्यादा मरियादित रहो गया आप जैसे मैं अभी यहां तक पहने हूँ यहां तक हाँ दिखता है तो तुमारा मन क्या होता है और थोड़ा खिसक जाए दिख जाए क्या है क्या है वही है तुमारा आथ वही मेरा आथ और उसमें क् दुनिया में चल रहा है, इसमें दिमाग कितना लोग खर्च करते, कितना खराब करते, खोपड़ा अपना कुछ भी नहीं है, वासना, विशे भोग, इससे भी एक दिन तो मूब जाओगा इससे भी हार जाओगा, इससे भी ठक जाओगा और इससे बहुत दुखी हो जाओगा, इससे दूर भागो गए, फकीर बन जाओगे, सादू बाबा बन जाओगे कुछ भी इसमें सार नहीं है, बहुत सी इस्त्रियों को कहते मैंने सुना है वे कहते हैं मेरा मन होता घर छोण कर कहीं भाग जाओगा तो मैं कहता हूँ जब तुम्हारा मन होता है कि घर छोण कर कहीं भाग जाओगा तब तो भाग सकती हो कि कहीं भाग ना, तो चाहे कहीं भाग जाओगा एक निश्य जगे पर भाग के जाना हो तो थोड़ा सोचना पड़ेगा लेकिन कहीं भाग ना है तो चाहे कहीं भाग जाओ क्या फार्पड़ा तो लेकिन भाग नहीं पाऊगा है क्योंकि भागना भी कठने है किसे भागोगे अंदर भै भारा हुआ है कि कहीं भागेंगे और जैसा यहां मिला ऐसा भी न मिला तो क्या होगा दोनों दिन्स गए पाड़े न हलुआ रहे माड़े इधर का छोण दिया उधर मिला भी नहीं आधि छोण पूरुई को धावे पूरी मिले ना आधि पावे धोभी का कुत्ता न घर का न घाट का भाजपा छोण दिया कंग्रेस में बैठक नहीं मिली कंग्रेस छोड़ दिया भाजपमस्थान नहीं मिला राष्टी जनतादल छोड़ दिया नीती स्कुमार नहीं इंट्री नहीं दिया अब बीच में घूम रहें धोबिक कुत्ता अब कहा जाए ये बहुत मुस्किल का कम इसलिए कोई पुलिस का आदमी है वो भी नौकरी नहीं छोड़ पाता है हलंकी उपर इसान हो जाता है इतना मोटा कपड़ पहने पहने उसका सरीर सब सड़ जाता है कभी-कभी उसको गुश्चा आती है हटा बोरा निकाल कर फेक दो बेकूप आदमी इतना मेरे अश्रम पर नैपाल बोडर में पांच पुलिस वाले मेरे ड्यूटी में थे तो एक बोल रहा था है देखो ये बोरा से छुट्टी कम मिलेगे मैंने बोरा है कि पुलिस का युनिफारम है अरे बोले होगा युनिफारम तंग हो गए ना इसमें हवा घुसती इतना मोटा है पॉलिस्टर है अब आदत बन गई उसे में सड़ रहा हों क्या करूं लेकिन फिर भी नौकरी छोण कर भाग नहीं सकता क्योंकि भागे तो उसको ऐसा लगता है ये भी नहीं मिला तो क्या होगा भागने की हिम्मत बहुत कम लोगों के पास होते और कभी भागने में धोका भी हो जाता है आपने ब्यास गादी से तो छलांग ले ली पर आगे प्लेटफारम नहीं मिला तो कहां गिरो गिर जाकर बंदर भी एक डाल छोड़ने से पहले आइडिया लगा लेता वो डाल है तब खुदता है तो आदमी तो बंदर से गुद्धिमान है ये तो पूरा पेंड देख लेगा तभी कुदेगा नहीं तो कुदेगा हुशिम बेठा लेगा जो जागल सो भागल हो रमया जो जागता है वही भागता है सोए सोए कैसे भागोगे और तुम अभी प्राणी पदार्थ की नींद में सोए हो लोव मोह की नींद में सोए हो कैसे जागोगे कोई सद्गुरु जगाएगा संतों जागते नींदे न कीजे संतों जागते नींदे न कीजे संतों जागते रहना जागते जागते नींदे में न चले जाना संतों को समझाया गया ये संत जो बैठे है इनकी लिए बात तुम्हारे लिए नहीं तुम तो कुछ भी करो ठीक लिए इनको समझाए गए संतों जागत नींद न कीज़े अरे संतों तुम जाग चुके हो जिस भोग बिलास को त्याग करके आ गए हो माया मोह को अब उसकी नींद में फिर से मत सो जाना है ये संतों को जगाया गया है मौलोवियों को जगाया है काजियों को जगाया है और गुरद्वारा के ग्यानियों को जगाया गया है चर्च के पादरी को जगा गया है सादू संत को जगा गया है कि तुम दुनिया को जगाने का ठेका लेकर के बैठे हो तो कहीं तुम पुनह नींद में सो मत चाला संतों जागत नींद नकिल जाए याद रखना जो जाग गया है उसे शाओधान रहना पड़ेगा नहीं तो फिर सो सकता फिर से नींदा सकती है तुम बुराईया छोड़ चुके हो लेकिन फिर से बुराईयों में फ़स सकते हो तुमने चोरी छोड़ दी है फिर से चोरी सुरू कर सकते हो बेविचारी छोड़ी है फिर से बेविचार शुरू कर सकते हो और तुमने लड़ाई जगड़ा छोड़ दिया है फिर से शुरू कर सकते हो इसलिए याद रखना संतों तुम जाग चुके हो होश में आ चुके हो अब पुना इस संसार के माया मोह में सो मत जाना क्यों? क्योंकि तुमारी जगाने की भी ड्यूटी है संत माह है जो माया मोह की नीन से खुद जागता है और पुरे संसार को जगाने का काम करता है उसी को संत कहते है जो संत दूसरों को जगाता नहीं है वो संत सम्दों भी सोया हुआ है जागो और जगाओ कैसे? की आदत को छोड़ाना बेविचार की आदत को छोड़ाना इराग देश पच्छबाद भेद भाव की आदत को छोड़ाना यही जागना है और जिस समय तुमको होश आएगा जिसकी नींद टूट गई उसके लिए अब हिंदू भी खतम हो गया मुसल्मान भी खतम हो गया शिक भी खतम हो गया इशाई खतम हो गया उसके लिए तो सुद्ध इंसान बचता है और जो भी सोया हुआ है उसके लिए बहुत कछ दिखता है याद रखना धर्म के नाम पर जितना लोगों नींद लिया है इतना तो राजनीती के नाम पर भी लोग नहीं सोये नींद को तोड़ना है और नीं तूटी आख खुली बिवेक जागा फिर तुम गलत न कर सको गया जिनका बिवेक जागरत हो गया है उनके हाथों से गलत होता ही नहीं बहुत समझाना पड़ेगा उनको गलत करने के लिए फिर भी हो समझेंगे नहीं कितने इस्त्रियां अपने पतियों को समझाती है कि तुम कुछ तो अपने भविश्य के लिए बचाओ कुछ तो भाईयों से चुराओ कुछ बाप से कपट करो तुम कितने ब्योकूफ हो सब रख रहे हैं तुम नहीं बचा पा रहे हो बड़ी ट्रेनिंग देती है कितने नेताओं को भी ट्रेनिंग मिलती है एक आदमी मोदी जी को ट्रेनिंग दे रहा था कि तुमने क्या सीखा राजनीती में अभी तब कुछ बना ही नहीं पाए वही फोकटनाथ भूम रहे हो सीखो उनसे उनके पास कुछ नहीं था आज हजारो एकड़ जमीन हो गई दिल्ली और मदरास में महल हो गए तुम वही से खोकलानाथ बने मोदी सीखता ही नहीं क्योंकि जिसकी चेतना जागरत हो जाती है उसको लाख चोरी बैमानी चल कबड सिखाओ वो सीखने वाला नहीं है और जिसकी चेतना सोई है उसको लाख समझाओ वो बुराई चोड़ने वाला नहीं है इसलिए सत्संग तुमारे बिवेक को जागरत करता है चेतना को जागरत करता है और जिस समय चेतना जागरत होती है कितने पतियों की इस्त्रियां समझाती है कि अपने माबाप को छोड़ कर अलग हो जाओ अलग होता ही नहीं क्योंकि उसको दिखता है ये तो गलत हो जाएगा तु इस्त्रिय समझाती है मैं अपने माबाप को छोड़ कर आपके पास आ गई तो गलत नहीं हुआ तुम अपने माबाप को छोड़ कर मेरे ही साथ रह तो क्या गलत होगा अरे तु इस्तरी है मैं पुरुष हो इस्तरी पुरुष का अलग-अलग फार्मूला होता है तू माबाप को छोड़ करा यह बाहर से छोड़ा है अंदर से कहा छोड़ा तूने रोज फोन लगाती है मम्मी ठीक ठाक हो की नहीं अंदर से तू पकड़े है अपनी मम्मी को और मेरे को क्यों छोड़ा रही अपनी मम्मी से मैं नहीं छोड़ूँगा नहीं छोड़ोगे तो मैं तुमको छोड़ोगी यह क्या नाटक खड़ी कर दिया है बहत मुश्किने खड़ी हो गए और जिस लेडिस की चेतना ज़ागरत हो जाती है उपनी माँ की तरह सासु की भी सेवा करती है उपने पिता की तरह ससुर का सम्मान करती है और अपने पती का भी सम्मान रखती है देवर और जेट का भी लिहाजा रखती है पूरे घर को जोडने का प्रियास करती है और किस तरह से मेरे घर का संगठन बना रहे और किस तरह से उन्नती हो जिस नेता की चेतना जग्रत हो जाती है पूरे देश की उन्नती के लिए सोचता है किसी एक जाती के लिए नहीं मजभ के लिए नहीं सब के विकास के लिए सोचता है कि हमारे देश की सड़क कैसे बनेगी देश के पुल कैसे बनेगी और बिरिज कैसे बनेगी जाम कैसे खतम होगी ना जाम खतम हुई ना काला जाम खतम हुआ ना सफेद जाम खतम हुआ आज तक सत्तर साल हो गए सरकार बदलते बनते लेकिन भागलपुर कहल गाओं की जाम खतम नहीं हो गए सरकारे खतम हो गए नेता खतम हो गए उट देने वाले खतम हो गए पर गड़े खतम नहीं हुए मैं सौचता हूँ ये गड़े भी इन ही के साथ खतम हो जाते तो अच्छा रहता है लेकिन गड़े कैसे खतम होंगे क्योंकि दिमागों में बड़े-बड़े गड़े बने हुए हैं लोब लालज के गड़े बने हुए हैं, तो यह बाहर के गड़े मिटने वाले नहीं, और जनता भी बहुत टकडों की लोबी है, इसकी भी चेतना सोई हुई है, जनता चाहती है, जो हमको फिरी देगा उसी को हम वोट देंगे, फिरी फिरी गेहूं, फिरी चना, फिरी फिरी का तेल, फिरी शकर, फिरी नमक, बड़ी शरम की बात है, नमक भी सरकार दे तब तुम नमक खाओ, कितने नमक हराम निकले, हद हो गई, नमक भी खरीद कर नहीं खा सकते, जणियां भी मेहनत करके अपना पेट भर लेती हैं, पसुपच्छी भी मेहनत करके अपना पेट भर लेते हैं, धिकार है उनसान को, कि अपने पेट भरकने के लिए भी मेहनत नहीं कर सकता है, इतना भी नहीं कमा सकता कि उसका खुद का पेट भर जाए, इस मनुसिका पेट भ मुझको चावल नहीं चाहिए, चना नहीं चाहिए, ग्यों नहीं चाहिए, मिट्टिक तेल नमक नहीं चाहिए, मुझको सोला लेन की रोड चाहिए, मुझको और ब्रिज चाहिए, और मुझको जाम खतम होनी चाहिए, रास्ता साफ होना चाहिए, बाकी ये तो हम खेत में कमा चल रहा है यूपी में भी यंपी में भी यही चातिस गड़ में गतवर्स मुझे बहुत मजाया एक बोर्ड में मैंने लिखा हुआ पढ़ा कि मेरी शरकार आएगी तो पचास पैसा किलो चावल तो मैंने कहा गमाल है पचास पैसा किलो तो दूसरे दिन दूसरे बोर्ड में देखा मैंने तो लिखा था मेरी शरकार आएगी तो बिलकुर फिर ही चावल तो फिर मैं तीसरे दिन निकला कि तीसरा बोर्ड साहथ दिखाई दे तो तीसरा नहीं दिखा तीसरे नेता को लिखके बोर्ड में लगाना चाहिए मैं पका क पर चावल खिला तुना बेखूफ कहीं के फिर चोथा नेता बोर डरगा देख खाकर जो टटी करो गोई मैं उठा ले जाओंगा पागलों ऐसे चलती है सरकार ऐसे चलता है देश यह क्या बना रहो बवाल सब भारत देश खनिश पदार्थों का देश है सोना उगलने वाला देश है यहां की मिट्टी इतनी गजब की है बिहार की धर्ती में कहीं भी गेहूं डाल दो बेशर्मी के साथ खड़ा होता है राजस्थान यंपी की मिट्टी में सरसों डाल दो इतनी बेशर्मी के साथ खड़ी होती है यूपी की मिट्टी में गन्न डाल दो ऐसी शकर पैदा होती है 36 गड़ की मिट्टी में धान डालता कहीं भी बोदो लहला कर खड़ा बजाता जिस देश की मिट्टी इतना अन देती हो जिस देश की मिट्टी के अंदर कोयला, सोना, चांदी, अबरक, जस्ता, तामा जिस देश की मिट्टी के अंदर हीरा निकलते हो उस देश की सड़कों का ये हाल उस देश की नहरों का ये हाल उस देश की निवासियों के मकानों का ये बदाल उस देश के लोगों की सिच्छा का ये हाल बड़ा मज़ा आता है मुझे देख करके मैं नेताओं से भी निवेदन करूँगा जनता से भी निवेदन करूँगा थोड़ा चेतना को जागरत करो देश भक्त बनो ग्राम भक्त बनो गुरू भक्त बनो गौ भक्त बनो माता पिता के भी भक्त बनो और मरियादाओं के भी भक्त बनो संभल संभल करके चलो नशा बेशन से मुक्त बनो बुरी आदतन से मुक्त बनो जुआ सराव से मुक्त बनो तास मनो रंजन से मुक्त बनो फेशन बेशन से मुक्त बनो और टेंसन से मुक्त बनो कितनी टेंसन है आजकर लोगों को लोगों का चेहरा देखो तो ऐसा नहीं दिखता कि मनुश्य का चेहरा ऐसे लगता कोई भूत प्रेत बैठा है इस्त्रियों का भी चेहरा देखो तो इनका चेहरा भी कोई इंद्रपरी जैसा नहीं है भारी टेंसन है बहुत दुख है बहुत रोना धोना है बहुत गाली गलोज है बड़ा चिल पो है घर में महाभारत छिड़ी है मारा मारी है ये समझी नहीं पा रही कि मैं द्रोपदी हूँ कि गंधारी हूँ कि कुंती हूँ जो दाओ मिलता वही बन के ठना ठन पारती लगी है ये सब घर को नरक बना दिया कले कलेश का केंदर बना दिया लड जगड करके अशांती पैदा कर दिया थोड़ा गम खाना भी सीखो शांती रखो सहन सीलता रखो विबेग करो संदोस भी करो दूसरों को धन्यवाद भी देना सीखो छोटों को आशिरवाद देना सीखो मन में काठ मत बनाओ कोई भूल हो गई है किसी से उसको भूल भी जाओ कल से फिर ताजा प्रेम करो थोड़ा जिंदगी में नए ढंक से जीना सीखो